Hello welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Moneyview में आप HDFC Credit Card Kaise Le, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपने अभी तक Moneyview एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया होगा तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बट एप्लीकेशन में वैसे उतने सारे फीचर्स तो नहीं मिलते, आपको अपना ब्राउज़र ही ओपन करना पड़ता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ब्राउज़र ओपन कर लिया है और देखिए, जब भी आप लोग loan लेते हैं और वहाँ पे आप जो रेफरल कोड का यूज़ करते हैं ना, वहाँ पे जो रेफरल कोड आपको डालना रहेगा वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, क्योंकि अगर आप लोग हमारा रेफरल कोड यूज़ करेंगे तो आपको पाँच हज़ार रुपये का बोनस मिलेगा। ओके, अब हम सिंपल Moneyview एप्लीकेशन को ओपन कर लिया हम लोगों ने, वेबसाइट हमने ओपन किया, माफ़ करना। देन आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे आने के बाद जो है आपको ऑप्शन मिलता है क्रेडिट कार्ड का, ठीक है। हम इस पर क्लिक करेंगे। क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेसिंग क्या करना रहेगा वो हम देख लेते हैं, बिकॉज यहाँ पे सबसे पहले एलिजिबिलिटी चेक करता है कि आपको एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लेते हैं अपना। अब यहाँ पे हम लोग एच डी एफ सी bank में रिडायरेक्ट हो जाते हैं। Apply online H D F C bank dot com आपको देखने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, आइडेंटिफाई योर सेल्फ, आपको अपना मोबाइल नंबर डाल लेना होगा जिसमें आपको ओ टी पी आएगा। आपको डेट ऑफ बर्थ आपके डाल लेना होगा। देन आपको अपना पैन कार्ड डालना है। पैन कार्ड डालने के बाद आपको आपका ओ टी पी आएगा। उसके बाद आपका कंफर्म योर डिटेल्स आएगा। देन चूज़ क्रेडिट कार्ड, आपको कौन सा क्रेडिट कार्ड चाहिए वो आप लोग को चूज़ कर लेना है, ठीक है। देन आप अगर एलिजिबल रहते हैं क्रेडिट कार्ड के लिए एच डी एफ सी के, तो आपको यहाँ पे बिना किसी दिक्कत के अप्लाई करेंगे। और आपका अगर क्रेडिट क्रेडिट स्कोर काफ़ी बेटर है तो आपको यहाँ पे एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको आ, उनकी तरफ से कॉल भी आ जाएगा, तो आपको पर्सनली गाइड भी वो कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।